हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है सेवनटीन ऑफ जनवरी 2021 और कल यानी 18 जनवरी से एक नया ट्रेडिंग वीक स्टार्ट होने जा रहा है। और ये जो आगे आने वाला ट्रेडिंग वीक है, यहाँ पे येस बैंक के ऊपर आपका सबका यहाँ पे ध्यान रहेगा, क्योंकि येस बैंक के लिए नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्यों इंपॉर्टेंट वो भी मैं आपको अभी कुछ ही देर में बताऊंगा। बट मुझे यहाँ पे येस बैंक की शेयर में फ्रेश पोजीशन बनाने का एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी दिख रहा है और ये अपॉर्चुनिटी आपको मिस करना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, क्योंकि बाद में जाके हो सकता है आपको महंगा शेयर खरीदने पड़ता है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम येस बैंक के ऊपर पूरा टेक्निकल एनालिसिस करेंगे कि येस बैंक का बेस्ट बाइंग लेवल क्या है और येस बैंक में आपका आगे का रणनीति भी क्या है। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा। तो दोस्तों अब बहुत लोगों के मन में ये सवाल आया होगा कि सर नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक में क्या होने वाला है येस बैंक के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट, और 22 जनवरी को स्पेशली क्या है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाता हूँ 22 जनवरी का एक्चुअली हुआ होगा क्या। यहाँ पे आप देख सकते हैं 22 जनवरी को दोस्तों येस बैंक का फाइनेंशियल रिजल्ट आउट होने वाला है, यानी क्वार्टर थ्री का रिजल्ट येस बैंक प्रेजेंट करने वाला है। और इस टाइम दोस्तों येस बैंक की क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में बढ़िया एक्सपेक्टेशन लगा हुआ है, जो एनालाइज के हिसाब से ज़बरदस्त आएगा, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी, ईयर ऑन ईयर भी। तो दोस्तों आप चैनल के साथ जुड़ा रहना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। येस बैंक की फाइनेंशियल रिजल्ट सहित दूसरे जितने भी कंपनी है, सारे कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट सिर्फ इस चैनल में आपको मैं रिव्यू के थ्रू शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों चैनल के साथ जरूर जुड़े रहना। चलिए अब हम बात करेंगे येस बैंक का बेस्ट बाइंग लेवल क्या है, सपोर्ट क्या है, टारगेट क्या है। सबसे पहले यहाँ पे आप देखिए येस बैंक का जो अभी आरएसआई इंडेक्स चल रहा है 51.12 का, यानी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हुआ है। और अगर मैं बात करूँ लास्ट लगभग एक महीने से, यहाँ पे आप देखिए लगभग एक महीने पे शेयर प्राइस येस बैंक का एक पैरेलल मूवमेंट पे चल रहा है, ठीक है। तो अगर आप मैं इसमें ऑब्जर्व करूँ दोस्तों, यहाँ पे आपको अगर आप बिगिनर्स हैं या आप सीखना चाहते हैं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए शेयर प्राइस यहाँ पे सत्रह रुपये का जो ये लेवल है, इसके नीचे दोस्तों देख सकते हैं उतना ज़्यादा गया नहीं, यानी ये जो सत्रह रुपये का लेवल है ये येस बैंक के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करेगा, ठीक है। और ऐसा क्यों कर रहा है, सत्रह रुपये में ऐसा क्या हुआ हो गया कि येस बैंक का जो शेयर है उसके नीचे नहीं जा रहा है, उसका देखिए मैं ये छः महीने का चार्ट पैटर्न ओपन किया, जब येस बैंक के अंदर यहाँ पे बहुत पहले अगस्त के टाइम में तेज़ी आया था, यहाँ पे देखिए उस टाइम पे येस बैंक का शेयर प्राइस यहाँ पे देखिए सत्रह रुपये की लेवल टच किया था और उसके बाद भारी गिरावट हुआ और गिरते गिरते शेयर प्राइस फिर से बारह रुपये के आसपास आ गया था। और इस पोजीशन में दोस्तों लगभग चार से पाँच महीने चला, ठीक है। येस बैंक को लगभग सत्रह रुपये का लेवल ब्रेकआउट लगाने में लगभग चार से पाँच महीना लग गया। उसके बाद दोस्तों येस बैंक सत्रह ऊपर के, सत्रह रुपये के ऊपर सस्टेन कर पाए, यानी जो कि कोई भी स्टॉक का, यहाँ पे कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों, कोई भी स्टॉक का जो बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पॉइंट है उसको अगर ब्रेक करके ऊपर चला जाता है तो वो जो पहले वाला रेजिस्टेंस पॉइंट उसके लिए सपोर्ट बन जाता है दोस्तों। तो इसके कारण दोस्तों जो येस बैंक के लिए अभी जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पॉइंट है वो है सत्रह रुपये का लेवल। अगर सत्रह रुपये का लेवल ब्रेक करके नीचे आ गया तो यहाँ पे पंद्रह रुपये का लेवल तो है ही, येस बैंक के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अब मैं बात करूंगा ऊपर रेजिस्टेंस क्या है। तो दोस्तों ऊपर रेजिस्टेंस है ये बीस रुपये का लेवल, क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा है कि दिसंबर के महीने पे जब बीस रुपये का लेवल टारगेट अचीव किया था और उसके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था, बट बार बार यहाँ पे स्टेबल नज़र नहीं आया, यानी अनस्टेबल नज़र आया। और उस टाइम पे मैं आपको याद होगा दोस्तों, मैं आपको वीडियो के थ्रू बताया था कि अभी येस बैंक में निवेश करने का टाइम नहीं है, इसमें जो सटीक टाइम है वो है सत्तर रुपये का लेवल। आप चाहे तो देख सकते हैं येस बैंक के ऊपर मैं बहुत सारा वीडियो बना चुका हूँ, पहले भी पास्ट में भी बना चुका हूँ, और आपको मैं हर एक लेवल पे निवेश करने का राय दिया था। जब सद येस बैंक का शेयर प्राइस यहाँ पे साढ़े बारह, बारह रुपये के आसपास चल रहा था, तब भी मैं आपको बोला, बोला था नवंबर की महीने पे। उसके बाद दोस्तों शेयर प्राइस जब पंद्रह रुपये के आसपास यहाँ पे चल रहा था, तब भी मैं आपको वीडियो बना के अलर्ट किया था। और उसके बाद देख सकते हैं कहाँ से कहाँ चला गया शेयर। और उसके बाद दोस्तों अभी मैं आपको सामने यहाँ पे वीडियो के थ्रू आपको बार बार अलर्ट कर रहा हूँ, शेयर प्राइस में कभी भी बहुत बड़ा जंप आ सकता है। और ये जो क्लियर कट संकेत दिख रहा है ना आपको कि बार बार नीचे की तरफ यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है, ये होता है एक ऊपर की तरफ जाने का, यानी कोई भी चीज़ ऊपर की तरफ जाने के लिए नीचे से वो पोटेंशियल मिलता है ना, वही पोटेंशियल अभी येस बैंक कलेक्ट कर रहा है। और कभी भी इसमें बहुत बड़ा कोई जंप आएगा, और अगर इस बार जंप आएगा तो बीस रुपए का लेवल दोस्तों क्रॉस करके आराम से निकल जाएगा और उसके आगे की तरफ जाने की कोशिश करेगा, यानी पच्चीस रुपए का लेवल। इसका बुलिंजर बैंड देखिए पहले कितना चौड़ा था, देखिए अपर बैंड और लोअर बैंड के नीचे कितना गैप था, देखिए ये गैप देखिए, बट ये गैप देखिए अब धीरे धीरे कम होते आ रहा है। और इसका क्लियर कट मतलब है, इसके पहले देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसके पहले देखिए नवंबर की टाइम पे सेम सेम सिचुएशन क्रिएट हुआ था, जब ये बुलिंजर बैंड का upper band and lower band shrink हो गया था, श्रिंक हो गया एकदम छोटा हो गया था देखिए। उसके बाद क्या हुआ, तेज़ी हुआ, और उसके बाद धीरे धीरे इतना तेज़ हुआ कि मतलब शेयर प्राइस बुलिंजर बैंड का अपर बैंड क्रॉस करके निकल गया। और क्लियर कट आज भी यही पोजीशन क्रिएट हुआ है। देखिए बुलिंजर बैंड का जो लोअर बैंड का नंबर निकल के आ रहा है, धीरे धीरे देखिए वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है। सत्रह रुपये के आसपास नजर आ रहा है, सत्रह रुपये अट्ठाईस पैसे, और अपर बैंड का लेवल अठारह रुपये पचास पैसे, ठीक है। तो इसका क्लियर कट मतलब दोस्तों यह है, कभी भी येस बैंक की शेयर प्राइस में बहुत बड़ा कोई जंप आ सकता है और तैयार रहना। कुछ टाइम पहले एक बहुत बड़ा पॉजिटिव न्यूज़ भी आया था कि येस बैंक को ए एम एफ आई के थ्रू मिड कैप से लार्ज कैप में स्विच किया है। और येस बैंक में अंदर दोस्तों अभी बहुत सारा पार्टनरशिप प्रोग्राम चल रहा है, यानी येस बैंक बहुत सारा बड़े बड़े कंपनी के साथ पार्टनरशिप कर रहा है और इसका इफेक्ट दोस्तों येस बैंक की यहाँ पे फाइनेंशियल रिजल्ट पे साफ साफ देखने को मिल सकता है आपको। तो दोस्तों यहाँ पे फ्रेश पोजीशन बनाने का बढ़िया मौका है। और मैं आपको और भी एक बात बोलूँगा कि बहुत बड़ा कोई अमाउंट निवेश मत कर देना दोस्तों, क्योंकि देखिए कंपनी थोड़ा सा रिस्की तो है, क्योंकि इतने दिनों बाद मैं बोलूँगा यहाँ पे वेंटिलेशन से बाहर आया है, तो यहाँ पे बैंक को थोड़ा टाइम भी देना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे हर एक डिप्स पे निवेश कीजिए, छोटा छोटा करके स्मॉल अमाउंट निवेश कीजिए, ताकि इन फ्यूचर में अगर शेयर प्राइस थोड़ा और भी गिर जाए तो आपको कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। हर एक डिप्स में आप शेयर खरीद लेना, क्योंकि बैंक अभी बहुत मजबूत हो चुका है, मैनेजमेंट बहुत मजबूत हो गया है, बहुत ही स्मार्टली हर एक स्टेप ले रहा है, हर एक काम कर रहा है। चलिए दोस्तों अब लास्ट डे यानी फ्राइडे के दिन कैसा कारोबार हुआ वो भी हम देख लेते हैं एनएससी के ऊपर। लास्ट डे पूरा मार्केट में गिरावट था, येस बैंक की शेयर प्राइस में भी लगभग एक डेढ़ परसेंट के करीब गिरावट रहा। शेयर प्राइस उस दिन ओपन हुआ था फ्राइडे के दिन सत्रह रुपये अस्सी पैसे पे हाई टच किया, वहीं पे सत्रह रुपये पचासी पैसे लो टच किया, काफ़ी नीचे आके, बट एट द एंड काफ़ी ऊपर आके क्लोजिंग दिया। लो देखिए सत्रह रुपये पच्चीस पैसे पे टच किया और क्लोजिंग दिया देखिए सत्रह रुपये साठ पैसे, यानी जहाँ पे ओपन हुआ था उसके आसपास यहाँ पे क्लोजिंग दिया। उसके बाद दोस्तों अच्छा खासा वॉल्यूम भी ट्रेड हुआ था फ्राइडे के दिन और डिलीवरी भी ज़बरदस्त देखने को मिला था। यहाँ पे देखिए ये अपडेट है फिफ्टीन जनवरी यानी फ्राइडे के दिन का, लगभग सोलह करोड़ पैंतीस लाख शेयर का टोटल नंबर ऑफ ट्रेडिंग हुआ था, उनमें डिलीवरी हुआ है सात करोड़ तीस लाख बाईस हज़ार क्वांटिटी का शेयर, ऑलमोस्ट forty four point six six percent का डिलीवरेबल नंबर है, यानी ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव परसेंट का डिलीवरी हो रहा है, यानी डिलीवरी लोग दबा के हो रहा है, ठीक है, उठा रहा है। तो आपको भी यहाँ पे मैं आपको राय दूंगा कि अगर आपको येस बैंक का शेयर प्राइस सत्रह रुपये से साढ़े सत्रह रुपये के आसपास मिलता है तो आप वहाँ पे वेट मत करना कि कब शेयर प्राइस फिर से पंद्रह रुपये बारह रुपये पे आएगा तब मैं खरीदूंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला दोस्तों। उसके नीचे आना अभी तो मुझे बहुत ही कम पॉसिबल नज़र आ रहा है। और स्मॉल क्वांटिटी से शेयर उठाना, और आपके पास ऑलरेडी येस बैंक का शेयर है तो यहाँ पे आप होल्ड कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म में कंपनी दोस्तों ज़बरदस्त ग्रो कर देगा। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ज़रूर एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।